Hello दोस्तों, मैं राहुल स्वागत करता हूं आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel online life में, जहां मिलता है आपको Online soulution. दोस्तों आज का वीडियो मैं आपके लिए लेकर आया हूं जिसमें ऑल इंडिया लेवल पर वैकेंसी निकली हुई है। अगर आप टेंथ पास है, ग्रेजुएट है, पोस्ट ग्रेजुएट है या एनी अदर डिग्री आपके पास है तो आप सब इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ऐसी आज की इस वैकेंसी के बारे में आपको बताने वाला हूँ, तो वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और आप चैनल पर नए हैं, आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके और आप हमेशा अपडेट रहें, क्योंकि हम ऐसी ही नई नई वीडियो आपके लिए हमेशा लाते रहते हैं जिनको देखकर आप हमें टाइम टाइम पर अपडेट होते रहें। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी मतलब नेशनल टेस्टिंग एजेंसी जो कि परीक्षा या एग्ज़ाम्स कंडक्ट करवाती है और जो वैकेंसी निकली वो निकली है दिल्ली विश्वविद्यालय, यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली मतलब DU में यहाँ पर वैकेंसी निकली है, जिसका मैं पहले आपको नोटिफिकेशन बताऊंगा, फिर आपको बताऊंगा कि आपको अप्लाई कैसे करना है, रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, डॉक्यूमेंट कौन-कौन से अपलोड करना है, सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पहले सेक्शन ए है जिसमें ये नोटिफिकेशन आपको पढ़ना बहुत ज़रूरी है क्योंकि आप जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे वो आगे मैं सब कुछ बताऊँगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे पहले Online सबमिशन फॉर्म, तो आप Online आप यहाँ पे तेईस फरवरी से लेकर सोलह मार्च तक इसमें Online अप्लाई कर सकते हैं। सोलह मार्च को रात के ग्यारह बज के पचास मिनट तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो करेक्शन है, आप या फीस सबमिट करना चाहते हैं तो सत्रह मार्च को भी आप यहाँ पर फीस सबमिट कर सकते हैं। जैसे आपने फॉर्म फिलअप कर लिया है लेकिन आप फीस सबमिट करना भूल गए हैं या फिर आपने सब, सबमिट नहीं किया किसी कारणवश, तो आप सत्रह मार्च को भी फीस सबमिट कर सकते हैं। इसमें फ़ीस कितना लगने वाला वो मैं आपको बता देता हूँ। जनरल कैटेगरी के लिए यहाँ पर हज़ार रुपये रखा गया है और OBC, EWS female category के लिए यहाँ पर आठ सौ रुपये और एससी, एसटी या पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के लिए यहाँ पर जो फीस रखा गया है वो छः सौ रुपये का यहाँ पर अमाउंट रखा गया है। तो इतना आपका इसमें फ़ीस लगने वाला है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो प्रोसेसिंग चार्ज है, जीएसटी है, वो अलग से आपको देना पड़ेगा। जिस जो पेमेंट गेटवे आप यहाँ पर चूज़ करेंगे उसके हिसाब से आपको जीएसटी वगैरह यहाँ पर देना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर करेक्शन आप कर सकते हैं अट्ठारह मार्च तक। आपने जो फॉर्म फिलअप किया उसमें आपको करेक्शन करना है तो आप अट्ठारह मार्च तक उसमें अट्ठारह मार्च से बीस मार्च तक उसमें करेक्शन भी कर सकते हैं, है ना, बशर्ते उसका पेमेंट आपको अलग से देना पड़ेगा। अब उसमें अब हम बात करते हैं इसमें कि Online आपको अप्लाई कैसे करना है, कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, एज लिमिट क्या है, एक्सपीरियंस मांगा है या नहीं मांगा है। तो यहाँ पे देखिए candidate can apply through online mode only for the post. तो यहाँ पर आपको Online ही अप्लाई करना है, ऑफलाइन यहाँ पर अप्लाई नहीं करना है। उसके बाद यहाँ पे स्टेप दिया है कि आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, ये भी आप यहाँ पर पीडीएफ में पढ़ सकते हैं। अब यहाँ पर डॉक्यूमेंट कौन-कौन से अपलोड करना है, तो यहाँ पे सबसे पहले तो आप देख लीजिए your latest passport size photograph यहाँ पे अपलोड करना है, जिसकी साइज़ दस से 200 के बी होना चाहिए। उसके बाद सेकंड नंबर पर आपको अपना एक सिग्नेचर अपलोड करना है जिसकी जो साइज़ है वो 4 से 30 के बी होनी चाहिए। और यहाँ पर फिर आपको your left hand thumb impression भी आपको अपलोड करना है, मतलब आपको अपने बाएं हाथ का थंब इंप्रेशन अपलोड करना है जिसकी साइज़ 10 से 50 के बी होना चाहिए। यदि आपके बाएं हाथ के अंगूठे में कोई प्रॉब्लम है, आप उसको अपलोड नहीं कर पा रहे हैं, तो आप अपना राइट हैंड का थंब इंप्रेशन भी यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं जिसकी साइज़ भी वही रहेगी सेम 10 से 50 के बी। उसके बाद certificate of the minimum qualification, मतलब आप, आप जो अप्लाई कर रहे हैं पोस्ट के लिए, किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो उसका आपको यहाँ पर सर्टिफिकेट अपलोड करना पड़ेगा जिसकी साइज़ 100 से 400 के बी होना चाहिए। उसके बाद कैटेगरी सर्टिफिकेट यहाँ पे अपलोड करना है। अगर, अगर आप S C, S T, O B C या ई डब्ल्यू एस वाले कैंडिडेट है तो आपको यहाँ पर अपना कैटेगरी सर्टिफिकेट मतलब, अ, जो है यहाँ पर अपलोड करना पड़ेगा जिसकी साइज़ 50 के बी से 300 के बी तक होना चाहिए। उसके बाद आप पी डब्ल्यू डी, अ, कैंडिडेट है तो फिर आपको यहाँ पर पी डब्ल्यू डी सर्टिफिकेट भी अपलोड करना ही पड़ेगा जिसके साइज़ है 50 से 300 के बी होना चाहिए। ठीक है, तो ये डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना है और जे पी जी या जे पी ई जी फॉर्मेट में आपको अपलोड करना है। इसके साथ पी डी एफ फॉर्मेट भी यहाँ पर मांगा जाएगा। स्टेप 4 में आपको अपना जो है पेमेंट कर देना है। यहाँ पर S B I, I C I C payment gateway से करना है, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या यू पी आई के माध्यम से कर सकते हैं। ठीक है, तो ये डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना है, मैंने आपको बता दिया। अब नेक्स्ट जो है इसमें है, मैं आपको बताने वाला हूँ कि इसमें जो सेक्शन बी है, सेक्शन बी में आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा कि आप जो पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं उस पोस्ट कोड, पोस्ट का नाम, उस पर कौन सा, अ, कौन से लेवल का आपको इंक्रीमेंट मिलेगा या कौन से लेवल का आपको यहाँ पर सैलरी मिलेगी, कैटेगरी में किस कैटेगरी को कितना, अ, यहाँ पर वैकेंसी रखी गई, सब कुछ यहाँ पर आप देख सकते हैं पीडीएफ में। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, अ, जो पे लेवल है, जैसे यहाँ पे मेडिकल ऑफिसर के लिए जो लेवल 10 का आपको सैलरी मिलेगी, कैटेगरी यहाँ पे दिया गया है, अनरिजर्व कैटेगरी के 8 पोस्ट है, ओबीसी के लिए 5 और ईडब्ल्यूएस के लिए 2 पोस्ट है यहाँ पे। ठीक है, और उसके साथ ही यहाँ पर पोस्ट कोड भी दिया गया है। तो ये पोस्ट कोड आपको, अ, यहाँ पर ध्यान रखना है क्योंकि जब आप अप्लाई करेंगे तो वहाँ पर आपको पोस्ट कोड की ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है, तो यहाँ पर टोटल वैकेंसी जो निकली है 1100 प्लस वैकेंसी निकली है और 1100 प्लस वैकेंसी के लिए ऑल ओवर इंडिया से फॉर्म भरे जाएंगे, तो कंपटीशन काफ़ी तगड़ा होने वाला है यहाँ पर। ठीक है, और यहाँ पर जो जिस वैकेंसी के लिए आपको अप्लाई करना है, आपको पहले पीडीएफ यहाँ पर इसका जो नोटिफिकेशन है वो पढ़ लेना है। इसके नोटिफिकेशन की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से जाकर डायरेक्ट नोटिफिकेशन पहुँच जाएंगे, वहाँ से आपको नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। आप नोटिफिकेशन पहले देख ले, उसके बाद ही आपको अप्लाई करना है। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर हर एक पोस्ट के लिए अलग-अलग क्वालिफिकेशन मांगा गया है, अलग-अलग एक्सपीरियंस, अलग-अलग यहाँ पर डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने पड़ेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर आपको पूरा पीडीएफ सही सही पढ़ लेना है पहले ध्यान से, उसके बाद ही अप्लाई करना है, है ना। तो यहाँ पर सारी वैकेंसी दी गई है।
अब यहाँ पे वैकेंसी जो दी गई है उसको आपको पढ़ लेना है। अब हम चलते हैं नीचे, इसमें नोटिफिकेशन में नीचे देखते हैं जो सेक्शन सी है उसमें क्या दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो सेक्शन सी है उसमें आपको जो पोस्ट है, आप जिस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं उसका मिनिमम क्वालिफिकेशन और उसमें एज लिमिट क्या क्वालिफिकेशन मांगा है, सब कुछ दिया गया है सेक्शन सी वाले पार्ट में। तो आपको सेक्शन सी वाला पार्ट देख लेना है। आप जिस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं वो पोस्ट आपको सेक्शन सी में मिल जाएगा, आप वहाँ से देख सकते हैं। और उसका क्या क्वालिफिकेशन है यहाँ पे देखिए, जैसे मेडिकल ऑफिसर के लिए सेक्शन सी में दिया गया है detail of post and qualifications, है ना। तो यहाँ पे पोस्ट की डिटेल और क्वालिफिकेशन यहाँ पे दिया गया है। तो यहाँ पे मेडिकल ऑफिसर के लिए दिया गया है कि जो पे लेवल है टेंथ लेवल का मिलेगा और इसेंशियल मतलब क्वालिफिकेशन यहाँ पे एमबीबीएस की डिग्री आपके पास होना चाहिए। डिजायरेबल यहाँ पर पोस्ट ग्रेजुएट आप एमबीए होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पर जो लिमिट है एज लिमिट वो थर्टी फाइव ईयर्स है, मतलब आप थर्टी फाइव ईयर्स से ज़्यादा के नहीं होना चाहिए आपकी एज, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पे सेक्शन सी में जितनी भी पोस्ट है उनकी डिटेल और क्या क्या क्वालिफिकेशन मांगा है ये सब कुछ दिया गया। तो ये है सेक्शन सी। और सेक्शन डी में क्या दिया गया है, अब सेक्शन डी भी मैं आपको बता देता हूँ। जो सेक्शन डी है उसमें आपको सिलेबस मिल जाएगा कि आपने जिस पोस्ट के लिए अप्लाई किया है उस पोस्ट का सिलेबस क्या है। तो इसमें हर एक पोस्ट का अलग-अलग सिलेबस दिया गया है। जैसे आप मेडिकल ऑफिसर के लिए यहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं तो मेडिकल ऑफिसर के लिए अलग सिलेबस है, या फिर लेबोरेटरी असिस्टेंट के लिए यहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं तो उसके लिए अलग सिलेबस है। तो हर पोस्ट के लिए यहाँ पर अलग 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 सिलेबस दिया गया है। तो ये पीडीएफ या ये नोटिफिकेशन आपको पढ़ना बेहद ज़रूरी है, उसके बाद ही आपको अप्लाई करना है। अगर आप टेंथ पास है, आप ट्वेल्थ पास है, या फिर ग्रेजुएट है, अंडर ग्रेजुएट है, पोस्ट ग्रेजुएट है, तो यहाँ पर सबके लिए वैकेंसी है। आपको बशर्ते सिर्फ यहाँ पर ये जो नोटिफिकेशन है दिल्ली यूनिवर्सिटी का वैकेंसी वाला, इसको पढ़ना है, उसके बाद आपको अप्लाई करना है। आप इसमें आराम से अप्लाई कर, कर सकते हैं। जो मिनिमम एज है वो आपके अठारह साल से होना चाहिए और जो मैक्सिमम एज है वो पैंतीस साल तक इसमें है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जो सेक्शन डी है उसमें सिलेबस दिया गया है, तो यहाँ पे सिलेबस आप देख सकते हैं। सिलेबस देखने के बाद यहाँ पर जो नोटिफिकेशन है उसमें मैंने आपको मेन मेन जो क्राइटेरिया है वो बता दिया है। इसमें कब से फॉर्म स्टार्ट फिलअप होना स्टार्ट हो रहे हैं, लास्ट डेट क्या है, Online करेक्शन आप किस डेट तक कर सकते हैं, कितनी फ़ीस है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने पड़ेंगे स्कैन करके, सिलेबस क्या है और यहाँ पर मिनिमम क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है। तो यहाँ पर मैंने जो नोटिफिकेशन आपको ऊपर ऊपर मोटा मोटा सब कुछ बता दिया है, ठीक है। आप चाहें तो इसको डिटेल में पढ़ सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहाँ से जाकर डायरेक्ट इस पर डिटेल इसकी पढ़ सकते हैं, नोटिफिकेशन उसका पढ़ सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये तो हमने नोटिफिकेशन की बात कर ली। अब इसमें आपको रजिस्ट्रेशन और अप्लाई कैसे करना है इसकी बात करते हैं। तो रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको जो है दिल्ली यूनिवर्सिटी का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पर नहीं जाना है, आपको एनटीए की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पर जाना है। एनटीए के द्वारा ही ये जो एग्ज़ाम है कंडक्ट करवाई जाएगी, आपको वहीं से फॉर्म फिलअप अपना करना है, ठीक है। तो आपको जो एनटी की वेबसाइट है वहाँ पर आ जाना है, उसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आप वहाँ से जैसे ही क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट आप रजिस्ट्रेशन वाले प्रोसेस पर पहुंच जाएंगे, इस वाले पेज पर आप पहुंच जाएंगे। यहाँ पे देखिए एग्जामिनेशन मैनेजमेंट सर्विस है, यहाँ पर आप जैसे ही पहुंच जाएंगे तो आपको यहाँ पर फर्स्ट वाला जो ऑप्शन दिखेगा नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने फिर एक नया पेज खुलकर आएगा और उस नए पेज में आपको लिंक भी मिल जाएगी अप्लाई करने के लिए। यहाँ पे देखिए नेशनल टेस्टिंग एजेंसी का पेज खुलकर आ गया है। अब इसमें आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पर एग्जामिनेशन नेम में आपको सेकंड नंबर मिल जाएगा recruitment for Delhi university DU 2021 और यहाँ पर रजिस्ट्रेशन डेट और रजिस्ट्रेशन की लास्ट तारीख भी दी गई है। यहाँ पर एक लिंक दी गई, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप इस पेज पर पहुँच जाएंगे, ये वाला इंटरफेस आपके सामने दिखाई देगा। अब आपको यहाँ पर इंट्रोडक्शन दिया गया है तो इंट्रोडक्शन आप चाहे तो पढ़ सकते हैं या फिर आप सीधा नीचे जाएंगे और यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिख जाएगा apply for DU recruitment test non teaching post 2021, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे ही यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने फिर से एक नया पेज खुलेगा। इस नए पेज में आपको रजिस्ट्रेशन के लिए दिया जाएगा। तो अगर आप ऑलरेडी रजिस्टर है तो यहाँ से आप अपना एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड डालकर लॉगिन कर सकते हैं, या फिर अगर आप नए यूज़र हैं, आपको नया रजिस्ट्रेशन करना है तो सबसे पहले आपको यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। जो ऑरेंज कलर में लिखा हुआ है न्यू रजिस्ट्रेशन, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा फॉर्म खुलकर आएगा जिसमें चार स्टेप है, registration, application form, image upload और फीस पेमेंट। तो ये चारों स्टेप आपको कंप्लीट करनी है और जैसे ही चारों स्टेप कंप्लीट कर देंगे तो आपका फॉर्म सक्सेसफुली फिलअप हो जाएगा। अब मैं आपको पहले रजिस्ट्रेशन करके बताऊंगा, फिर आपको कैसे क्या फिलअप करना वो बताऊंगा। तो इस पे, इस पेज पर आपको आ जाना है। यहाँ पर नीचे में आपको छोटा सा एक बॉक्स दिखेगा, इस पर चेक मार्क लगाना है और क्लिक here to proceed पर क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने फिर फॉर्म खुलकर आएगा। इस फॉर्म को आपको फिलअप करना होता है। सबसे पहले फर्स्ट, फर्स्ट स्टेप जो है रजिस्ट्रेशन है, सेकंड स्टेप एप्लीकेशन फॉर्म है और थर्ड स्टेप में डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, फोर्थ स्टेप में आपको फीस पेमेंट करना है। तो रजिस्ट्रेशन में आपको सबसे पहले पर्सनल डिटेल आपने डालनी है। पर्सनल डिटेल में सबसे पहले कैंडिडेट नाम, जो भी आपका नाम है टेंथ की मार्कशीट के हिसाब से आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है। उसके बाद फिर आपके पिताजी का नाम, पिताजी का नाम लिखने के बाद यहाँ पर आपको मदर नेम आपको यहाँ पर लिखना है, अपनी माताजी का नाम। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर लिखना है, आपकी जो भी जन्म तारीख है, सबसे पहले दिन, उसके बाद मंथ और उसके बाद ईयर, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको जो नेक्स्ट ऑप्शन दिखेगा उसमें जेंडर डाल देना है। जेंडर में, जेंडर में आप जो भी आपका जेंडर है, मेल फीमेल ट्रांसजेंडर जो भी है वो आपको डाल देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको एक सिक्योर आइडेंटिटी टाइप यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, तो आपको यहाँ पर आइडेंटिटी देना पड़ेगा, PAN card, voter ID card या any other valid government issue ID, तो आप यहाँ पे आधार कार्ड भी दे सकते हैं। तो उसका जो भी आइडेंटिटी आप यहाँ से सिलेक्ट करेंगे उस आइडेंटिटी का आपको नीचे वाले जो ऑप्शन है आइडेंटिफिकेशन नंबर, यहाँ पर आपको उस आइडेंटिटी का नंबर लिखना पड़ेगा।
ठीक है। उसके बाद यहाँ पे कॉन्टैक्ट डिटेल में आपको आ जाना है। कॉन्टैक्ट डिटेल में सबसे पहले आपको अपना एड्रेस लिख देना है। एड्रेस लिखने के बाद यहाँ पे लोकेलिटी ऑप्शनल है, आप चाहे तो लिख सकते हैं या फिर इसको छोड़ भी सकते हैं। उसके बाद सिटी टाउन विलेज आपको यहाँ पे लिख देना है, जिस भी सिटी से या टाउन से आप बिलोंग करते हैं। कंट्री आपको यहाँ पे इंडिया चूज़ कर लेनी है। कंट्री के बाद स्टेट चूज़ कर लेना किस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट चूज़ कर लेना किस ज़िले से आप बिलोंग करते हैं। फिर यहाँ पर आपको पिन कोड लिख देना है। पिन कोड लिखने के बाद आपको अल्टरनेट मोबाइल नंबर यहाँ पे आपको देना है, अगर देना चाहे तो ऑप्शनल है, नहीं देना चाहे तो कोई प्रॉब्लम नहीं। अल्टरनेट मोबाइल नंबर देने के बाद आपको अपना ईमेल आईडी यहाँ पर नेक्स्ट वाले ऑप्शन में ईमेल आईडी यहाँ पर फिलअप करना है। ईमेल आईडी वैलिड होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर देना है। मोबाइल नंबर आप यहाँ पे सही सही टाइप करें, ठीक है। मोबाइल नंबर देने के बाद आपको जो नेक्स्ट ऑप्शन आता है परमानेंट एड्रेस का आता है। तो परमानेंट एड्रेस में अगर आपका करंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस सेम है तो यहाँ पे चेक बॉक्स पर आप लगा सकते हैं क्लिक। अगर सेम नहीं है तो फिर आपको करंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस दोनों अलग अलग फिलअप करना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद आपको जो नेक्स्ट ऑप्शन देखने को मिलेगा चूज़ पासवर्ड। तो जो नेक्स्ट ऑप्शन है उसमें आपको अपना पासवर्ड बना लेना है। तो यहाँ पर जो फर्स्ट वाला ऑप्शन है उसमें पासवर्ड आपको बना लेना है। पासवर्ड किस टाइप का होना चाहिए वो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे देखिए पासवर्ड जो है आपका आठ से तेरह कैरेक्टर जितना लंबा होना चाहिए, मतलब मिनिमम आठ कैरेक्टर और मैक्सिमम तेरह कैरेक्टर आपका उसमें होना चाहिए। एक अपर केस होना चाहिए अल्फ़ाबेट वाला, एक लोअर केस होना चाहिए अल्फ़ाबेट वाला, उसके बाद एक न्यूमेरिक होना चाहिए उसमें और एक स्पेशल कैरेक्टर होना चाहिए। तो इस टाइप का आपको पासवर्ड बना लेना है स्ट्रॉन्ग वाला। और उसके बाद कंफर्म पासवर्ड पर क्लिक करके आपको यहाँ पर फिर से दोबारा वही पासवर्ड डाल देना है। फिर आपको यहाँ पे सिक्योरिटी क्वेश्चन डालना है। तो आप यहाँ पे चार पाँच क्वेश्चन दिए, इसमें से किसी एक क्वेश्चन को पिकअप करके उसका आंसर आपको यहाँ पर लिखना है, ठीक है। <clears throat> तो यहाँ पर आपको सिक्योरिटी आंसर लिख देना है। सिक्योरिटी आंसर लिखने के बाद नीचे वाले ऑप्शन पर आ जाता है। उसके बाद आपको यहाँ पर सिक्योरिटी पिन डालना होता है। तो यहाँ पर जो कैप्चा दिखाई दे रहा था यही सिक्योरिटी पिन है, ये आपको यहाँ पर इस वाले बॉक्स में डाल देना है और सीधा सिंपल से आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। तो इतना सारा प्रोसेस करने के बाद आपकी जो फर्स्ट प्रोसेस वो कंप्लीट हो जाएगी और आप ये फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। तो चलिए मैं यहाँ पर डिटेल डाल देता हूँ अपनी और फर्स्ट स्टेप जो कि रजिस्ट्रेशन वाली स्टेप है इसको कंप्लीट कर लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे डिटेल डाल दी मैंने और सिक्योरिटी पिन भी डाल दिया। मैं सबमिट बटन पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे आपके सामने ऐसे छोटा सा विंडो पेज खुलकर आएगा। या आपको यहाँ पर बता रहा है कि आप इसमें अभी भी एडिट करना चाहते हो तो एडिट कर सकते हैं। फाइनल सबमिट अगर आप कर देंगे उसके बाद आप एडिट नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो इसको आपको क्लोज़ कर देना है। ऊपर से नीचे तक आपने जो रजिस्ट्रेशन किया है उसको एक बार देख लेना है, अगर सही है तो ठीक है, और अगर आपको इसमें कुछ मिस्टेक लगती है तो आप एडिट रजिस्ट्रेशन पर जाकर इसमें एडिट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो particular checklist to be verified है इस पर सब पर आपको यहाँ पर चेक मार्क लगाना है। इनके आगे जो छोटे छोटे बॉक्स बने हुए हैं स्क्वायर हुए, इन पर आपको चेक मार्क लगा देना है, ठीक है। सब पर चेक मार्क लगा देना है। उसके बाद यहाँ पर जो नीचे डिक्लेरेशन है, डिक्लेरेशन का यहाँ पर I agree पर चेक मार्क लगा देना है और फाइनल सबमिट आपको कर देना है। तो फाइनल सबमिट पर क्लिक कर देना है और उसके बाद यहाँ पर यस पर क्लिक कर देना है।
जैसे ही आप यार यस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए रजिस्ट्रेशन पर ग्रीन कलर आ गया, मतलब जो रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस है वो कंप्लीट हो चुकी है। फर्स्ट स्टेप आपकी कंप्लीट हो चुकी है। अब आती है आपकी सेकंड स्टेप। सेकंड स्टेप है एप्लीकेशन फॉर्म। तो अब आपको यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म भरना है। अब एप्लीकेशन फॉर्म कैसे भरना है सेकंड स्टेप मैं आपको बताने वाला हूँ। फर्स्ट स्टेप कंप्लीट हो चुकी है, तीन स्टेप और बाकी रह गई है। तो इसके लिए आपको यहाँ पर जो अपना ये एप्लीकेशन नंबर मिला है इसको भी पहले नोट डाउन कर लेना है, इसको नोट डाउन कर लेना है और फिर आपको कंप्लीट एप्लीकेशन फॉर्म पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर कंप्लीट एप्लीकेशन फॉर्म पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो सेकंड स्टेप है वो खुलकर आ जाएगी, जिसमें आपका नाम, पिता का नाम, जेंडर वगैरह तो बाय डिफ़ॉल्ट आएगा। आपको यहाँ से नेशनलिटी से इसको चालू करना है, फिलअप करना, इसको भरना, नेशनलिटी से चालू करना है। नेशनलिटी में आपको इंडिया चूज़ कर लेना है। उसके बाद name, name of the state where you were born, तो यहाँ पर आप जिस भी स्टेट में आपका जन्म हुआ है वो स्टेट आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। जो लिस्ट आपके सामने खुलकर आएगी उसमें आपको अपनी स्टेट सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद कैटेगरी आपको सिलेक्ट करना है, S C, S T, O B C, E W S, जो भी आपकी कैटेगरी वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर लें। उसके बाद यहाँ पर सिंपल सा नो कर देना है। वेदर माइनॉरिटी में आपको नो कर देना है, अगर आप माइनर पर्सन है तो आप फिर आप यहाँ यस कर सकते हैं, अदरवाइज आपको सिंपल सा नो करते जाना है। और यहाँ पर are you were you serving us, तो यहाँ पर आपको नॉट एप्लीकेबल कर देना है। Not applicable करने के बाद नेक्स्ट ऑप्शन है, उसमें are you serving in Delhi university, तो यहाँ पर भी नो कर देना है। अगर आप है सर्विस करते हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी में तो आप यस कर सकते हैं, अदरवाइज आपको not applicable कर देना। मैरिटल स्टेटस में आपको यहाँ पर मैरिड अनमेरिड डाल देना है, जो भी आपका स्टेटस है वो आपको यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद अप्लाई फॉर वाला ऑप्शन आ जाता है इतना सब करने के बाद। तो यहाँ पे देखिए अप्लाई फॉर मतलब आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, तो यहाँ पर रिक्रूटमेंट ऑफ दिल्ली यूनिवर्सिटी तो यहाँ पर ऑलरेडी आएगा रिक्रूटमेंट टेस्ट फॉर। और अप्लाई फॉर में आपको मैंने जो बताया था आपको नोटिफिकेशन में कि आप जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं पहले उसका डिटेल आपको पढ़ लेना है कि उसमें क्या-क्या, अ, जो है क्वालिफिकेशन मांगा है। तो जिस जिस पोस्ट में आपको अप्लाई करना है वो सारी पोस्ट आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, एक से ज़्यादा भी यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं अगर आपके पास उसके जो मैंडेटरी है उसमें डेटा मांगा गया है उसके हिसाब से आपका, आपका डेटा है तो आप इसमें एक से ज़्यादा कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको preferred medium for question paper में हिंदी इंग्लिश कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको सिटी फर्स्ट चॉइस आपको यहाँ पर चूज़ करना है, तो आप किस स्टेट किस सिटी से आपका जो एग्ज़ाम देना चाहते हैं वो आपको यहाँ से चूज़ कर लेना है। जैसे मैं यहाँ पे मध्य प्रदेश चूज़ कर लेता हूँ, मध्य प्रदेश की किसी एक सिटी को यहाँ से आपको चूज़ कर लेना है जहाँ पर एग्ज़ाम आप देना चाहते हैं। तो इस टाइप से आपको फर्स्ट सेकंड और थर्ड फोर्थ, तो यहाँ पर चार सिटी आप किन्हीं भी स्टेट की चार सिटी को यहाँ पर चूज़ कर सकते हैं जहाँ से आप एग्ज़ाम देना चाहते हैं। तो ठीक है, तो मैं यहाँ पर चारों सिटी मध्य प्रदेश की चूज़ कर लेता हूँ। क्यों? क्योंकि मैं वहाँ पर आसानी से पहुँच पाऊँगा।
ठीक है। तो आप भी जो एग्ज़ाम सिटी सेंटर आप जो चूज़ करेंगे तो वैसा ही आपको करना है जहाँ पर आप आसानी से पहुँच पाए, वहाँ जहाँ का जहाँ के लिए आपको ट्रेवल आसानी से मिल आप कर पाएँ, ठीक है। तो इस तरह से आपको यहाँ पर सेंटर चूज़ कर लेना है। चारों सेंटर चूज़ करने के बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन आता है वो आता है एजुकेशन डिटेल का। तो एजुकेशन डिटेल में आपको अपनी डिटेल डाल देनी डाल देनी है और डिटेल एजुकेशन डिटेल वो डालनी है जिस पोस्ट के लिए आपने अप्लाई किया है, ठीक है। जैसे मान लीजिए आपने लेबोरेटरी असिस्टेंट के लिए अप्लाई किया है तो उसमें टेंथ मांगा है तो टेंथ की डिटेल आपको डाल देनी है, बाकी डिटेल आपको twelfth, under graduate, post graduate, ये सारी डिटेल यहाँ पर आपको नॉट एप्लीकेबल, सिंपल सा नॉट एप्लीकेबल करते जाना है और आगे बढ़ता जाना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर टेंथ की डिटेल डाल देता हूँ क्योंकि मैं ये फॉर्म टेंथ से फिलअप कर रहा हूँ। आप जिस भी डिग्री से या जिस भी कैटेगरी क्लास से आ, करना चाहते हैं फिलअप तो उसकी आपको यहाँ पर एजुकेशन डिटेल डालनी पड़ेगी। एजुकेशन डिटेल में सबसे पहले आपको पास स्टेटस डाल देना है, कौन से ईयर में पास किया है आपने, स्ट्रीम क्या था आपका, मीडियम ऑफ स्टडी क्या था आपका, यूनिवर्सिटी कौन सी यूनिवर्सिटी बोर्ड से आपने पास आउट किया है, उसके बाद रिजल्ट मोड आपका कैसा था, परसेंटेज में था या सीजीपीए में था, वो आपको कर लेना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर टेंथ एजुकेशन डिटेल डाल देता हूँ और एजुकेशन डिटेल डालने के बाद यहाँ पे देखिए जैसे ही जो रिजल्ट मोड है, रिजल्ट मोड पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दो ऑप्शन आएंगे, एक सीजीपीए और एक परसेंटेज, ठीक है। तो यहाँ पे परसेंटेज मेरा रिजल्ट मोड है, तो जैसे परसेंटेज पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पर दो तीन ऑप्शन और खुलकर आ जाएंगे आपके सामने, जिसमें आपको टोटल मार्क्स पूछेगा कि आपका जो क्वेश्चन पेपर थे वो कितने मार्क्स थे टोटल, उसके बाद यहाँ पर उनमें से कितने मार्क्स आपको आए, ऑब्टेन मार्क्स, और आपका परसेंटेज यहाँ पर कैलकुलेट करके ऑटोमेटिकली यहाँ पर बता देगा, ठीक है। इंस्टीट्यूट नेम आपको यहाँ पे लिख देना है, आपने कौन से इंस्टीट्यूट से अपना टेंथ पास आउट किया। उसके बाद ट्वेल्थ की डिटेल आपको यहाँ पर देनी है। ट्वेल्थ की डिटेल देने के बाद आपको यहाँ पर ग्रेजुएट की डिटेल देनी है, ग्रेजुएट की, फिर पोस्ट ग्रेजुएट की और एनी अदर डिग्री अगर आपके पास है तो वो डिटेल भी आप यहाँ पे दे सकते हैं। तो इसके लिए ज़रूरी है कि आप सबसे पहले अपना जो है वो नोटिफिकेशन पढ़ें रिक्रूटमेंट वाला, उसमें कौन सी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं वो सबसे पहले पढ़ लें, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट डिटेल में आपको अनएम्प्लॉयड कर, कर देना है। अनएम्प्लॉयड करने के बाद यहाँ पे फिर सिक्योरिटी पिन आपको डाल देना है और सबमिट कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, तो ये सारी डिटेल आपको यहाँ पर फिलअप कर देनी है अपनी ट्वेल्थ, टेंथ, ट्वेल्थ सारी डिटेल, और सिक्योरिटी पिन डालने के बाद आपको सबमिट कर देना है, ठीक है। और जो आपके यहाँ मतलब जैसे आप जिस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं उसमें जो एप्लीकेबल नहीं है वहाँ सिंपल से आपको नॉट एप्लीकेबल कर देना है और फिर उसके बाद सबमिट कर देना है। तो इस तरह से आपकी जो सेकंड स्टेप है वो कंप्लीट हो जाएगी। सेकंड स्टेप अप्लाई फॉर वाली है, है ना, तो ये आपकी कंप्लीट हो जाएगी। इस स्टेप को कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे देखिए मैं सबमिट पर क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पर जैसे ही सबमिट पर क्लिक करता हूँ यहाँ पे फिर सेम वैसा ही विंडो आएगा, इसको आपको क्लोज कर देना है और यहाँ पर सब पर आपको चेक मार्क लगा देना है।
और चेक मार्क लगाने के बाद फिर आपको I agree पर चेक मार्क लगा देना है और फिर फाइनल सबमिट कर देना है, ठीक है। तो इस तरह से आपकी जो सेकंड स्टेप वो कंप्लीट हो जाएगी सक्सेसफुली, आपको वहाँ पर ग्रीन कलर भी दिखाई दे जाएगा। तो यहाँ पे देखिए मैं फाइनल सबमिट कर देता हूँ, यस कर देता हूँ। जैसे यहाँ पर यस करता हूँ, यहाँ पे देखिए सेकंड स्टेप जो हमारी कंप्लीट हो चुकी है एप्लीकेशन फॉर्म। उसके बाद थर्ड स्टेप है डॉक्यूमेंट अपलोड करने के, फोर्थ स्टेप है फीस पेमेंट की। तो डॉक्यूमेंट भी मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि डॉक्यूमेंट में क्या-क्या अपलोड करना है, वो ऑलरेडी मैं आपको जो नोटिफिकेशन बता चुका हूँ, उसके बावजूद मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। तो अपलोड डॉक्यूमेंट पर आपको जाना है। यहाँ पर सबसे पहले आपको फोटोग्राफ जो है उसकी साइज़ भी यहाँ पे दी गई है, फोटोग्राफ और सिग्नेचर अपलोड करना है। उसके बाद category certificate, date of birth certificate और फिर टेंथ का सर्टिफिकेट यहाँ पर अपलोड करना है। लेकिन आपको इसमें एक बात का ध्यान रखना है कि जो फोटोग्राफ और सिग्नेचर है उनको आपको जेपीजी फॉर्मेट में अपलोड करना है और कैटेगरी, डेट ऑफ बर्थ और जो टेंथ का सर्टिफिकेट है उसको आपको यहाँ पर पीडीएफ फॉर्मेट में जो है अपलोड करना है। तो इस तरह से आप अपना जो डॉक्यूमेंट है जो साइज़ मांगा है उसमें आपको रिसाइज करके उसको कट पीट करके यहाँ पर अपलोड कर देना है। इस तरह से आपका थर्ड स्टेप कंप्लीट हो जाएगा। फिर लास्ट स्टेप फीस पेमेंट का रहता है, फीस पेमेंट आप कर सकते हैं यूपीआई के माध्यम से, नेट बैंकिंग के माध्यम से। तो इस तरह से आप DU का ये फॉर्म Online भर सकते हैं। दोस्तों वीडियो कैसे लगी?